राजस्थान से बड़ी खबर आ रही है कि राजधानी जैपुर में शुक्रवार को हुई कॉंग्रेस पार्टी की बैठक में गहलोत और पायलेट कैम्प के नेताओं में जमकर लाद भूसे चले उनके कपड़े फार दिये नाक पर भूसे से खून ही खून हो गया भूपर ने आरोप लगाया कि सांगानेर से कॉंग्रेस प्रत्याशी पुषपेंद्र भार्दवाज और उनके भाय अभिशेक भार्दवाज ने अपने साथियों के साथ उनसे मार्पीट की पूरा वाक्या सांगानेर ब्लॉक कॉंग्रेस कमिटी अध्यक्ष और संगठन चुनाव को लेकर बुलाई बैठक में हुआ मार्पीट में कॉंग्रेस नेताओं ने ही वीच बचाव किया इसके बाद विनेर प्रताप भूपर पुषपेंद्र भार्दवाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने सांगानेर थाने पहुँच गए उन्होंने कहा मैं PCC चीफ गोविन सिंग दोटासरा से मांद करता हूँ कि ऐसे आदमी को कॉंग्रेस से हटाया जाए ए मर जाता तो मेरे परिवार का क्या होता क्या कार्यकरताओं को मार कर राजनीती करेंगे दूसरी और विने प्रताप के खिलाफ एक महिला कार्यकरता रश्मी शर्मा ने गाली गलोच की शिकायत दर्ज कराते हुए क्रॉस फर दी है मुझे राजस्थान प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी ने दूंगरपूर के सीमलवारा में ब्रो लगाया है ए सांगानेर विधान सभाक्षेत्र से तैयारी कर रहा हूँ यहां से प्रत्याशी पुषपेंद्र भार्द्वाज और उनके भाय अभिशेक और साती जीतु जाक्र, राजीर शर्मा समेत अन्य लोगों ने मुझे मारा जबकी धर्मसिंध सिंधनिया और रामेश्वर नेता जी ने मुझे बचाया है कहा था कि राहुल गांधी ने कहा है भारत यात्रा जोरो। कॉंग्रेस नेता बुधी प्रिकाश वेर्वा बोल रहे थे कि मेहनत करने वालों को पार्ती में पद्विया जाना चाहिए। अभी कुछ लोगों ने उन्हें बोलने से टोका तो मैंने कहा उन्हें बोलने दो। बात पर मारपीट शुरू कर दी। कुछ पारशद भी उनमें शामिल थे। और उनके तमाम साती जो लोग थे उन्होंने मारा है मुझे धरम सिंगानिया रामिशन नेता जी ने बड़ी मुश्किल से बचाया है और मैं मुकदमादर्च यहां कराने आया हूं सांगाने रिधाने में। यह आप देख लो किस तरह से बर्बतर सच्चाई की बात को मैंने कहा कि राउल गान जी ने कहा है कि हम भारत यादरा जोड़ो उसको लिए मैस्की पित्ता कहा और बुर्गी पुर्गाज भाई ऐसी गंड़े वह बोड़गा था उसको रोक नहीं थे तो मैंने का रोक क्यो उसमें थे मैं उनका नाम भी राजी शर्मा जी है और एक दो और होंगे सब लोगों ने मुझे मारा और बाती बिर्जी चन जी वगेरा और उनके ड्राइवर होने इनने सबने घरम सिंगी और इनोंने मुझे बचाया आप देख लीजे किस तरह से मेरे साथ हो रहा है मैं प करें दोस्तों वीडियो खुशिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद